शायद जनता के इस रुख को वो लोग समझ गए हैं।
सर, एक रिपोर्ट ये भी है कि राहुल गांधी ने रेजिग्नेशन ऑफर किया है, लेकिन सोनिया ने मना कर दिया कि अभी वक्त नहीं है रिजाइन करने का।
नहीं नहीं, हमें भी लगता है कि राहुल गांधी जी को रेजिग्नेशन स्वीकार उनका नहीं होना चाहिए, उनको मंथन करना चाहिए और 2034 की तैयारी करनी चाहिए।
सर, अमेठी की अगर बात करें तो पचपन हज़ार जीत गई हैं, जो पिछले पाँच साल से हमने देखा कि वो अमेठी में ही डेरा डाले बैठी रही। इस हार को और इस जीत को आप कैसे देखते हैं?
मैं समझता हूं कि अमेठी में राहुल गांधी जी की जो हार हुई है वो एक ऐतिहासिक घटना है। वंशवाद, परिवारवाद, इसके समापन की शुरुआत हो गई है और जितने वंशवादी और परिवारवादी आए, आप बंबई में जाके देखिए, जितने लोग आए थे कि हम हमारा टिकट हो गया तो जीतना पक्का ही है, सब एक लाइन से चले गए। मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन इस देश में लोगों ने ये सोच लिया है कि नरेंद्र मोदी जो एक फकीर के रूप में देश की तकदीर बना रहे हैं, उनके साथ चलना है, सारी जाति धर्म की दीवारें गिर जाएंगी। और अब सही मायने में आप देखिए कितना देर लगा इमरान खान को बधाई देने में प्रधानमंत्री जी को। ये होता है सशक्त भारत। 2014 में नया भारत जन्म लिया था, 2019 में कल सशक्त भारत जन्म लिया है और उस सशक्त भारत में सबको गर्व है।
सर, अगर बिहार की बात करें तो बिहार में एक किया गया था कि जब तक रहेगा समोसे में आलू तब तक बिहार में रहेंगे लालू। अब समोसा तो वही है लेकिन लालू नहीं है अब।
देखिए, मैं इस पे ज़्यादा बोलना नहीं चाहता हूँ। उनके घर की सारी बातें तेज प्रताप यादव ने ही सारी कर दी हैं और मैं समझता हूँ अब इस देश के हर वंशवादी परिवारवादी लोगों को सोच लेना चाहिए कि जनता जाग गई है और वो अपने देश के लिए स्वयं चुनाव लड़ रही है, लड़ाई लड़ रही है। अब उसको कोई बरगला नहीं सकता। उसको पता है कौन मेरा हितकारी है और कौन हमारे लिए आवश्यक नहीं है।
सर, बात करें।
तो मनोज, अभी आपने सुना जिन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी पर निशाना साधा है।